ये वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कल के दिन bank nifty और nifty में किस तरीके का मोमेंटम हो सकता है और उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है as per the price action and as per the option chain analysis. तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं bank nifty का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने जो चार्ट लगाया हुआ है वो bank nifty का स्पॉट का 15 मिनट का चार्ट है। जो लोग मेरे रेगुलर वीडियो देखते हैं, मैंने आपको कल ही के दिन बता दिया था कि 36,000 के लेवल के करीब अगर मार्केट ओपन हो जाता है तो वहाँ से मार्केट नीचे आने की प्रोबेबिलिटी है। तो उस केस में आप लोग 36,000 का पुट बाय कर सकते हो और आपका पहला टारगेट आज का क्लोजिंग प्राइस रहेगा। आज के दिन मार्केट उसी लेवल के करीब खुला और वहां से मार्केट में डाउन साइड का मोमेंटम दिखाया, पहला टारगेट अचीव करने के और नीचे मार्केट चला गया था। अभी दोबारा उसी क्रूशियल लेवल पर मार्केट आके रुका हुआ है। तो कल हम लोगों को किस तरीके से ट्रेड करना पड़ेगा? सबसे बढ़िया ट्रेड हमको तब मिल सकता है जब मार्केट फ्लैट थोड़ा सा गैप अप या गैप डाउन ओपन होके ऊपर की साइड में 36,000 का जो लेवल है वो 36,000 के लेवल को अपसाइड को अगर मार्केट ब्रेक करेगा तो उस केस में हम लोग क्या कर सकते हैं, 36,000 का जो कॉल है वो 36,000 के कॉल को हम लोग यहाँ पर बाय कर सकते हैं। हमारा पहला टारगेट 36,100 का रहेगा और दूसरा टारगेट 36,300 के करीब का रहेगा। ये टारगेट मैंने कौन से बेसिस के ऊपर दिए हुए हैं, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मार्केट ऊपर जाना चालू हो जाएगा, तो ये जो पहला गैप है ये एज ए रेजिस्टेंस की तरह एक्ट हो जाएगा और ये जो दूसरा स्विंग है ये दूसरा स्विंग भी रेजिस्टेंस की तरह एक्ट हो जाएगा। यहाँ पे कौन से पॉइंट के ऊपर आपको गौर करना है कि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो 36,000 का जो लेवल है यहाँ पे कॉल की साइड में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बन चुका है। तो जैसे ही मार्केट इस लेवल के ऊपर जाना चालू हो जाएगा, जो लोगों ने यहाँ पे सेल का पोजीशन बनाया रहेगा वो सब लोग रिस्क पर आ जाएंगे और जैसे ही वो लोग ट्रैप हो जाएंगे उनकी वजह से मार्केट में शॉर्ट कवरिंग का एक बड़ा मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल सकता है। अगर आप देखोगे तो मार्केट में एक अपसाइड का मोमेंटम बना हुआ है। जैसे ही मार्केट इस स्विंग हाई को अपसाइड की तरफ ब्रेक करेगा वैसे ही हम लोगों को एक प्राइस एक्शन का पैटर्न का भी कंफर्मेशन हो जाएगा और ओपन इंटरेस्ट के डेटा में भी यहाँ पे ट्रैपिंग हम लोगों को दिखाई देगा। अगर कल के दिन मार्केट जो है वो मार्केट नीचे की तरफ गैप डाउन खुलता है तो नीचे में हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल कौन से रहेंगे इसको समझ लेते हैं। तो नीचे की साइड में अगर आप देखोगे तो ये छत्तीस पैंतीस हज़ार चार सौ तिरासी का जो लेवल है ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल की तरह काम कर सकता है। तो अगर इस लेवल को मार्केट डाउन साइड की तरफ ब्रेक करेगा तो उस केस में हम लोग 35,500 का जो पुट है वो 35,500 के पुट को हम लोग यहाँ पर बाय कर सकते हैं। नीचे की साइड में हमारा पहला टारगेट पैंतीस हज़ार डेढ़ सौ के करीब तक का आ सकता है। अगर कल के दिन मार्केट जो है वो इन बिटवीन जोन में ओपन होता है तो मार्केट यहाँ पे वोलाटाइल मतलब रेंज बाउंड मोमेंटम दिखा सकता है, जिसमें ऑप्शन राइटर जो है वो option writer maximum benefit theta decay का लेने की हाई प्रोबेबिलिटी लग रही है। तो हमारे लिए सबसे बढ़िया ट्रेड तब मिलेगा जब ये छत्तीस हज़ार के कॉल राइटर ट्रैप हो जाएंगे और मार्केट अपसाइड का मोमेंटम हम लोगों को दिखा देगा।
अभी देख लेते हैं कि ओपन इंटरेस्ट का डेटा हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। अभी आपके सामने मैंने bank nifty का ऑप्शन चेन लगाया हुआ है इकतीस मार्च के वीकली एक्सपायरी वाला। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो छत्तीस हज़ार के ऊपर चौबीस लाख शेयर्स का ओपन इंटरेस्ट है, जिसमें से साढ़े छः लाख शेयर आज ही के दिन जुड़े हुए हैं। अगर कल के दिन मार्केट मॉर्निंग आवर्स में ही इस लेवल को ब्रेक करता है तो नीचे की साइड में जितने भी कॉल राइटर फंसे रहेंगे वो सब ट्रैप हो जाएंगे। कल के दिन वेंसडे और थर्सडे के दिन अपना एक्सपायरी है, तो ये लोगों के पास थोड़ा टाइम बचा रहेगा अपने पोजीशन को स्क्वायर ऑफ करने के लिए, तो ये लोग यहाँ पर बाय का ऑर्डर पंच करना चालू कर देंगे। प्लस मार्केट ओपन होने के बाद जो साइडलाइन पर बैठे हुए लोग हैं वो भी मार्केट में आना चालू कर देंगे और उसकी वजह से शॉर्ट कवरिंग का बड़ा मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल सकता है। अगर कल के दिन मान लो कि मार्केट डायरेक्टली गैप अप के साथ ओपन होता है, छत्तीस हज़ार से लेके छत्तीस हज़ार अस्सी नब्बे तक के गैप अप में मार्केट ओपन होता है, तो इमीडिएट कोई भी ट्रेड मत कीजिए। पहले अगर मार्केट थोड़ा सा नीचे आता है और नीचे आने के बाद इस जो प्रीवियस हाई को मार्केट अपसाइड की तरफ ब्रेक करता है, तो उस केस में भी हम लोग छत्तीस हज़ार का जो कॉल है वो छत्तीस हज़ार के कॉल को हम लोग यहाँ पर बाय कर सकते हैं और जो यहाँ पे लो बना रहेगा वो लो हमारा एज ए स्टॉप लॉस की तरह एक्ट हो सकता है। उस केस में भी हम लोगों को अपसाइड का बढ़िया मोमेंटम देखने को मिल सकता है। अभी देख लेते हैं कि हमें nifty के nifty का प्राइस एक्शन क्या इंडिकेट हो रहा है। यहाँ पे आपके सामने मैंने nifty का 15 मिनट का स्पॉट का चार्ट लगाया हुआ है। अगर आप देखोगे तो nifty ने दिन भर एक कंसोलिडेशन का मुंह दिखाया और 3 बजे के बाद मार्केट ने इस कंसोलिडेशन के फेज को अपसाइड की तरफ ब्रेक किया हुआ है। तो कल के दिन मार्केट अगर ऊपर ओपन होकर नीचे इस लेवल पर आता है 17,307 के लेवल पर, तो यहाँ से मार्केट दोबारा एक बाउंस बैक देने की हाई प्रोबेबिलिटी है। जिस केस में मैं 17,300 का जो कॉल है वो 17,300 के कॉल को बाय करना प्रेफर कर दूंगा और ऊपर की साइड में आज का लो या फिर कल के दिन का जो हाई बना रहेगा, सॉरी आज के दिन का हाई या फिर कल के दिन का जो हाई बना रहेगा, ये हमारा पहला टारगेट यहाँ पर हम लोगों को मिल सकता है। अगर कल के दिन मार्केट जो है वो डायरेक्टली बड़ा गैप अप होता है तो इमीडिएटली ट्रेड मत कीजिए, पहले प्राइस एक्शन बनने दीजिए और फिर उसके बाद डिसीजन ले लीजिए। आज रात को जो युद्ध विराम की आशंका है, अगर वो युद्ध विराम हो जाता है तो उसके बाद मार्केट बड़ा गैप अप के साथ खुल जाएगा। अगर 17,400, 425, 450 की रेंज में मार्केट यहाँ पे खुलता है तो यहाँ से दोबारा मार्केट नीचे आ सकता है क्योंकि यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हो जाएगा। तो उस केस में हम लोग क्या कर सकते हैं, 17,400 का जो पुट है वो 17,400 के पुट को हम लोग यहाँ पर बाय कर सकते हैं। हमारा नीचे की साइड में पहला टारगेट जो रहेगा वो टारगेट आज का क्लोजिंग प्राइस रहेगा। इसके पीछे का रीज़न क्या है, जब भी मार्केट ये बड़े गैप अप के साथ खुलेगा तो ये नीचे वाले लेवल पर जो लोगों ने बाय किया रहेगा उसमें से जो वीक हैंड है वो वीक हैंड इमीडिएटली मार्केट में से प्रॉफिट बुक करना चाहेंगे और उनकी वजह से मार्केट में यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है। अभी इंडिया विक्स का जो वैल्यू है वो 21 के करीब है, उसकी वजह से ऑप्शन के प्रीमियम जो है वो प्रीमियम ऑलरेडी महंगे हैं।
तो ये क्या हो जाएगा, बड़े गैप अप के साथ जब मार्केट खुलेगा तो प्रीमियम और बढ़ेंगे और बढ़े हुए प्रीमियम जो है वो राइटर लोगों को लिए ललचाने का काम करेंगे और फिर वो लोग यहाँ पे राइटर लोग टाइम डीके का बेनिफिट लेने के लिए यहाँ पे सेलिंग का पोजीशन इनिशिएट कर सकते हैं, जिसकी वजह से मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकता है, जिसके लिए हमें तैयार रहना है। यहाँ पे अभी फिलहाल मार्केट में जो है वो एक अपसाइड का प्राइस एक्शन का स्ट्रक्चर बना हुआ है। अगर मार्केट को नीचे आना है तो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर जो लेवल बन चुका है 17,250 का लेवल, इसके नीचे अगर मार्केट आता है तब भी यहाँ पे हम लोग सेलिंग का पोजीशन ले सकते हैं। लेकिन फिलहाल का ओपन इंटरेस्ट का डेटा अगर हम लोग देखेंगे तो वो तरीका मुझे लग नहीं रहा है कि इमीडिएटली मार्केट इतना नीचे आ सकता है। तो यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट के चार्ट में अगर हम लोग जाते हैं तो अभी आपके सामने मैंने nifty का ऑप्शन चेन लगाया हुआ है मंथली एक्सपायरी वाला 31 मार्च का। जो लोग बिल्कुल फ्रेश है, जिनको ऑप्शन चेन को रीड करना भी नहीं आता, वो लोगों को सिंपली एक ही बात को देखना है कि ये change in the open interest में और टोटल ओपन इंटरेस्ट में ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट कौन से साइड में बना हुआ है। अगर कॉल की साइड में ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट बन चुका है तो मार्केट में शॉर्ट के पोजीशन ज़्यादा है और पुट की साइड में ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है तो लॉन्ग के पोजीशन ज़्यादा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आज के दिन यहाँ पर कितना ओपन इंटरेस्ट ऐड हुआ है और यहाँ पर कितना ओपन इंटरेस्ट ऐड हुआ है, बिल्कुल आपको क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट ऐड हुआ है, मतलब मार्केट में जो है वो लॉन्ग के पोजीशन ज़्यादा बने हुए हैं। अगर आप रोल ओवर के डेटा को भी देखोगे तो रोल ओवर के डेटा में भी आपको पॉजिटिव रोल ओवर ही दिखाई दे रहा है। जो लोगों को ऑप्शन चेन का फ्री का कोर्स करना है उसके सब डिटेल्स मैंने Telegram Channel के ऊपर दिए हुए हैं और Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है, वहाँ पे जाके आप चेक करके देख सकते हो। तो ऊपर की साइड में जैसे मैंने आपको बताया ये 450 के लेवल के करीब मार्केट में हम लोगों को एक रेजिस्टेंस दिखाई दे सकता है। इसके पीछे का रीज़न है ये जो one of the highest open interest 70 lakh का यहाँ पर बना हुआ है, उसमें से 10 लाख शेयर अप्रॉक्सीमेटली आज ही के दिन जुड़े हुए हैं। मतलब प्राइस एक्शन में यहाँ पे मैंने जो आपको बताया हुआ था कि मार्केट जब इस लेवल के करीब आ जाएगा, 17,400 से लेके 17,450 के जोन में जैसे ही मार्केट आ जाएगा, जो लोगों ने यहाँ पर राइटिंग के पोजीशन का क्रिएट करके रेजिस्टेंस लेवल को स्ट्रॉन्ग किया हुआ है, वो लोग थोड़ा सा अपना पोजीशन बचाने के लिए और भी ओपन इंटरेस्ट का डेटा को बढ़ा सकता है, जिससे मार्केट में एक प्रॉफिट बुकिंग ट्रिगर हो सकता है। तो कल आपने इस फ्री वाले चैनल में मैं आपको अपडेट कर दूंगा, जहां पे मैं bank nifty nifty ऑप्शन के इंट्राडे के फ्री के सिग्नल्स देता हूं। ये फ्री वाले चैनल का लिंक वीडियो के नीचे डाला हुआ है, जहां पे 1,94,000 से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं। यही एकमात्र मेरा ऑफिशियल चैनल है, तो आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हो। अभी ओपन इंटरेस्ट के डेटा में और कौन से पॉइंट पर आपको फोकस करना है, तो नीचे की साइड में 17,200, 17,300 का जो लेवल है यहाँ पे one of the highest open interest बना हुआ है और आज के दिन भी अच्छा खासा एडिशन हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल चुका है। तो जब तक मार्केट इस लेवल के ऊपर रहेगा हम लोगों को एक सेल ऑन द राइस की जगह पे बाय ऑन द डिप्स का ट्रेडिंग स्ट्रेटजी यूज करना बढ़िया रहेगा। जैसे ही मार्केट इस लेवल के करीब आ जाएगा ये लोग अपना पोजीशन बचाने के लिए दोबारा मार्केट में इंटर हो सकते हैं, जिसकी वजह से एक मार्केट में बाइंग का फ्लो ट्रिगर हो सकता है। जैसा मैंने आपको बताया कि 250 के लेवल 17,250 का जो लेवल है यहाँ पे मल्टीपल बार मार्केट ने टेस्ट करके मार्केट ने अपसाइड का मोमेंटम बनाया हुआ है, तो यहाँ पे अच्छा खासा बाय का पोजीशन मार्केट में बन चुका है। प्लस अगर आप देखोगे तो मार्केट ने इस लेवल को मल्टीपल बार टेस्ट किया हुआ है और एक गैप अप का जोन भी यहाँ पर आ रहा है। मतलब प्राइस एक्शन के हिसाब से भी एक एरिया ऑफ हाई कन्फ्लुएंस है और ओपन इंटरेस्ट के डेटा के हिसाब से भी यहाँ पे अच्छे खासे लॉन्ग पोजीशन बन चुके हैं। तो ये हमारे लिए बहुत बढ़िया सपोर्ट की तरह काम करेगा। जब तक एक 15 मिनट का कैंडल इसके नीचे क्लोज नहीं होता तब तक आपको डरने की जरूरत नहीं है, तब तक मार्केट नीचे गिरने वाला नहीं है। अगर 15 मिनट का एक कैंडल इसके नीचे क्लोज हो जाएगा तो यहाँ पर लॉन्ग जो है वो लॉन्ग ट्रैप हो जाएंगे और उनकी वजह से लॉन्ग अनवाइंडिंग का एक बड़ा फॉल भी हम लोगों को थर्सडे के दिन देखने को मिल सकता है। लेकिन फिलहाल के लिए अभी डेटा पॉजिटिव लग रहा है, प्राइस एक्शन पॉजिटिव लग रहा है। यूक्रेन और रशिया की तरफ से अगर युद्ध विराम का समझौता हो जाता है तो वो बड़ा ट्रिगर रहेगा, जिसकी वजह से मार्केट इस मोमेंटम को कंटिन्यू रख सकता है। अगर इन बिटवीन मार्केट ओपन होता है इस जोन में तो इमीडिएटली कोई ट्रेड मत कीजिए और नीचे आने तक का वेट कीजिए और फिर उस हिसाब से हम लोग ट्रेड करेंगे। तो इसी तरीके के एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्री के अपडेट्स के लिए Telegram Channel को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। तो जैसे ही मैं कोई नया वीडियो लगाऊंगा इमीडिएट आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो मिलता है नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.